दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि फुटिंग का जो स्टील है, फुटिंग का रेनफोर्समेंट है, वो कैसे ज्ञात किया जाता है। दोस्तों, यहाँ पे एक फुटिंग दिया गया है जिसका जो साइज है वह 1500 बाई 2000 एम एम का है। इसकी चौड़ाई जो है वो 1500 एम एम है और इसकी लंबाई जो है वह 2000 एम एम है, यानी कि डेढ़ मीटर बाई दो मीटर की जो है ये फुटिंग दी गई है। इसमें हम लोग कितना सरिया लगेगा उसकी क्वांटिटी जो है ज्ञात करेंगे कि इस फुटिंग के रेनफोर्समेंट में कितना केजी सरिया लगेगा। दोस्तों, इस फुटिंग का ये जो है सेक्शन है। दोस्तों, इसमें जो क्लियर कवर है वह दिया गया है पचास एम एम, साइड में भी चारों साइड और प्लस बॉटम में नीचे, यानी कि चारों साइड प्लस नीचे ये क्लियर कवर कितना दिया गया है पचास एम एम। और दोस्तों, स्पेसिंग दी गई है एक सौ पच्चीस एम एम बोथ वेज, यानी कि ये जो है लंबाई के अलोंग और चौड़ाई के अलोंग दोनों जो सरिया हैं उसकी जो स्पेसिंग है वह एक सौ पच्चीस एम एम दी गई है। तो दोस्तों, हम लोग क्या करते हैं, जब भी किसी फुटिंग का रेनफोर्समेंट ज्ञात करना होता है तो दोस्तों जो लंबाई दी गई होती है उसमें से क्या करते हैं कि क्लियर कवर माइनस कर देते हैं, तो इफ़ेक्टिव लंबाई हमको ज्ञात हो जाती है। ठीक है, तो हमारा लंबाई दो मीटर दिया गया है और इसका क्लियर कवर है पचास एम एम, तो दो मीटर में से पचास एम एम इधर और पचास एम एम इधर, यानी कि सौ एम एम माइनस करेंगे दो मीटर से तो उन्नीस सौ आ जाएगा आपका इफ़ेक्टिव लेंथ। ठीक है, इस लेंथ में हमको क्या करना है कि steel bar एक सौ पच्चीस एम एम से कितना नग आएगा वो ज्ञात करना है। ठीक है, ये जो है लंबाई, इफ़ेक्टिव लंबाई निकल गई। अब दोस्तों इफ़ेक्टिव चौड़ाई हम लोग निकालते हैं। तो दोस्तों फुटिंग की चौड़ाई जो है पंद्रह सौ एम एम दी गई है और क्लियर कवर पचास एम एम इधर और पचास एम एम इधर, यानी कि सौ में माइनस करेंगे पंद्रह सौ से तो ये चौदह सौ आ जाएगा इफ़ेक्टिव चौड़ाई। ठीक है, अब दोस्तों हम लोग फार्मूला लगाते हैं। दोस्तों फार्मूला होता है number of bar, number of bar निकालने का कि कितना steel bar आएगा। दोस्तों नंबर ऑफ बार निकालने का फार्मूला होता है कि इफ़ेक्टिव लेंथ, यानी कि लेंथ इफ़ेक्टिव, यानी कि effective length upon spacing, upon spacing plus one. दोस्तों इस फॉर्मूले में क्या करते हैं कि हम लोग वैल्यू को रखते हैं और कितना सरिया लगेगा वो निकल जाता है। ठीक है, तो दोस्तों हमारा इफ़ेक्टिव लेंथ पहले जो हम निकाल लेते हैं कि लंबाई के अलोंग जो लंबाई दिया गया है उसके अलोंग जो है ये जो steel bar जो है वो कितना लगेंगी, यानी कि बॉटम steel bar. दोस्तों यह ध्यान रहे कि सबसे पहले शॉर्टर स्पेन में हम जो है स्टील प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, उसके बाद जो है लॉन्गर स्पेन में स्टील प्रोवाइड करते हैं। तो सबसे पहले शॉर्टर steel bar हम लोग ज्ञात कर लेते हैं कि ये कितना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि जो लंबाई के अलोंग इफेक्टिव लेंथ निकला है यानी कि उन्नीस एम एम, इससे हम लोग जो है इसमें जो है हम लोग स्पेसिंग से भाग देंगे। तो हमारा उन्नीस सौ अपान एक सौ पच्चीस plus one is equal to उन्नीस सौ अपान एक सौ पच्चीस fifteen point two plus one यानी कि सिक्सटीन पॉइंट टू। दोस्तों यदि पॉइंट फाइव से ज़्यादा होता है तो हम लोग एक उसको कंसीडर करते हैं। तो ये पॉइंट टू है तो हम लोग पॉइंट टू को अवॉइड कर देंगे, यानी तो यहाँ पे हम लोग सिक्सटीन नोज हम लोग कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया सिक्सटीन नोज, ठीक है। अब हम लोग निकालते हैं कि ये तो हो गया सोलह नग ऐसे मेन बार यानी कि बॉटम सरिया। अब हम लोग टॉप रेनफोर्समेंट निकालते हैं, टॉप सरिया निकालते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि ये चौदह सौ जो दिया है इफेक्टिव लेंथ, इसमें हम लोग क्या करेंगे एक सौ पच्चीस से डिवाइड करेंगे। तो नंबर ऑफ बार, ठीक है, तो चौदह सौ इफेक्टिव लेंथ दिया है और एक सौ पच्चीस एम एम स्पेसिंग दिया है और प्लस वन हम लोग फॉर्मूले में रखेंगे। तो ये चौदह सौ हो गया अपन एक सौ पच्चीस, eleven point two plus one यानी कि ट्वेल्व पॉइंट टू। तो दोस्तों पॉइंट टू है, यदि पॉइंट फाइव से ज़्यादा होता तो हम लोग वन कंसीडर करते, यानी कि ट्वेल्व प्लस वन यानी कि थर्टीन। तो ये पॉइंट टू है यानी कि फाइव से लेस है, तो इसको हम लोग पॉइंट टू को अवॉइड करेंगे यानी कि ट्वेल्व कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा बारह नोज, ठीक है। अब हम लोग कटिंग लेंथ निकालते हैं, ठीक है। ये तो हो गया सोलह नग जो है अपना शॉर्टर स्पेन में और लॉन्गर स्पेन में जो है अपना बारह नग, ठीक है। अब हम लोग कटिंग लेंथ निकालते हैं, ठीक है, कि इसकी लंबाई क्या होगी।
तो दोस्तों अब जो है कटिंग लेंथ निकाल लेते हैं, इसको हम लोग बी कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो ये चौदह सौ हो गया, ठीक है, ये चौड़ाई हो गई चौदह सौ। और दोस्तों ये डेप्थ दिया हुआ है चार सौ, तो चार सौ फुटिंग का डेप्थ है और पचास एम एम नीचे से कवर बॉटम कवर हो गया, पचास एम एम टॉप कवर हो गया, यानी कि सौ एम एम इसमें से माइनस हो जाएगा तो तीन सौ ये एल हो जाएगा, तीन सौ इधर और तीन सौ इधर, तो ये हो गया छः सौ। अब प्लस जो है वो चौदह सौ ये है, प्लस छः सौ, ठीक है। तो ये हो जाएगा चौदह छः बीस, यानी कि दो हज़ार एम एम, यानी कि दो मीटर, ठीक है, दो मीटर हो गया आपका, ठीक है। ये शॉर्टर स्पेन में जो steel bar है वह दो मीटर हो गया। अब कितना नग था ये, ये सोलह नग था, ठीक है, ये हो गया। अब इसका हम लोग क्या करेंगे कि वेट निकालेंगे। अब ये जो है दोस्तों, ये जो है बारह एम एम डाया का है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि दो मीटर का है और सोलह नग है और इसमें केजी में वेट निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे कि बारह एम एम के लिए जो पॉइंट जो है एट नाइन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इसका वेट निकल जाएगा, इसका वेट निकल जाएगा। आइए करते हैं two into sixteen into zero point eight nine, ठीक है। तो ये निकल जाएगा twenty eight point four eight K G, यानी कि twenty eight point four eight K G, ठीक है। दोस्तों ये हो गया शॉर्टर स्पेन का steel bar का वेट, ठीक है। अब आते हैं लॉन्गर स्पेन का जो steel bar है उसका वेट हम निकालते हैं। इसको हम लोग ए मान लेते हैं, ठीक है। इसको हम लोग क्या मानते हैं, ए मान लेते हैं। तो इसका जो इफेक्टिव लेंथ है वह है उन्नीस सौ, ठीक है, उन्नीस एम एम है। अब प्लस जो है इसका भी जो है एल हो जाएगा तीन सौ इधर और तीन सौ इधर, छः सौ, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ एम एम प्लस छः सौ एल इक्वल टू हो जाएगा पच्चीस सौ एम एम, यानी कि ढाई मीटर, ठीक है। और ये था बारह नग और डाया है आपका बारह एम एम, यानी कि पॉइंट एट नाइन से कर देंगे मल्टीप्लाई, तो ये वेट निकल जाएगा, ठीक है। तो ये वेट हो गया आपका two point five into twelve into zero point eight nine, ठीक है। तो ये हो गया twenty six point seven K G, twenty six point seven K G, ठीक है।
ये हो गया लॉन्गर स्पेन का steel bar यानी कि टॉप बार। ये बॉटम बार का वेट हो गया और ये टॉप steel bar का वेट हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या करते हैं दोस्तों कि इसमें दो steel bar और यहाँ प्रोवाइड करते हैं, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। जो कि ये एल होता है, इसको जो है चारों तरफ से जो है ऐसे बाइंड करता है। एट एम एम का जनरली इसको हम लोग प्रोवाइड करते हैं ताकि जो है फुटिंग ऐसे फैले ना, ठीक है। यानी कि एक जो है टॉप और एक सेंटर में, ठीक है। दो steel bar चारों साइड प्रोवाइड करते हैं, वो भी आठ का, यानी कि ये चौदह सौ है तो चौदह सौ गुणे दो और उन्नीस सौ गुणे दो, ये लेंथ हो जाएगा, ठीक है, इंटू टू, ठीक है। तो ये हम लोग निकाल लेते हैं इस टाइप का, चारों साइड से जो है ये प्रोवाइड करते हैं ताकि फुटिंग का जो एल है ऊपर की तरफ वो जो है फुटिंग को चारों तरफ से जो है वो बांध के रखे, ठीक है। तो इसको हम लोग प्रोवाइड करते हैं। तो ये हो गया चौदह सौ, ये भी चौदह सौ, और ये हो गया उन्नीस सौ, ये हो गया उन्नीस सौ, ठीक है। और ये है आपका एट एम एम का, ठीक है, steel bar, ठीक है। तो इसका लेंथ हम लोग निकाल लेते हैं, इसका वेट ही निकाल लेते हैं डायरेक्ट। तो एक फुटिंग में आपका दो नग लगता है, तो दो इंटू दो पहले ही कर लेते हैं, उसके बाद से दो गुणे उन्नीस सौ, ठीक है, प्लस दो गुणे चौदह सौ, ये लेंथ हो गया, और इंटू एट एम एम का है तो zero point three nine five से मल्टीप्लाई कर देंगे तो डायरेक्ट वेट निकल जाएगा, ठीक है। दोस्तों इसको हम लोग मीटर में रख लेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे, two into two into one point nine metre plus two into one point four metre into zero point three nine five, ये five point two one K G हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा five point two one K G, ठीक है। ये हो गया आपका एट एम एम डाया और ये हो गया आपका ट्वेल्व एम एम डाया और ये भी हो गया आपका ट्वेल्व एम एम डाया, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों किसी भी फुटिंग का जो है रेनफोर्समेंट हम लोग निकाल सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही तमाम सिविल इंजीनियरिंग से जुड़ी हुई जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching this video. Thank you.